कॉंग्रिस के एक और विधायक ने दिया स्तीफा क्या चुनाओ से पहले ही पुद्डुचेरी में गिर जाएगी कॉंग्रिस सरकार किसानों के मुद्दे पर कॉंग्रिस की अगवाई कर रहे राहूल गांधी आज पुद्दुचेरी में हूंगे लेकिन वहाँ पहुचने से पहले ही उनकी पार्टी को तगड़ा जटका लगा है क्योंकि मुख्यमंत्री वी नारायन सामी के करीबी माने जाने वाले विधायक ए जॉन कुमार ने स्तीफा दे दिया है ए जॉन 2019 के उक्चुनाव में कामराज नगर सीट से विधायक चुने गए थे जॉन के स्तीफे के बाद पुद्दुचेरी में समविधानिक संकट खड़ा हो गया है क्योंकि राज्य में अब कॉंग्रिस की गड़बंधन सरकार अल्पमत में आ गई है चार विधायकों के स्तीफे के बाद 33 सदस्ती विधान सभा में कॉंग्रिस की संक्या बल दस रह गई है जिसमें अध्यक्ष भी शामिल है उसके सहयोगी दल द्रमुक के तीन सदस्ते हैं जबकि एक निर्दली विधायक का समर्थन भी सरकार को हासिल है विपक्ष के पास 14 विधायक है यानी सरकार और विपक्ष के विधायकों की संक्या अब बराबर हो गई है इन्ही आकडों के अधार पर वीजेपी खेमे वाला विपक्ष अब नाराण सामी का स्तीफा मांग रहा है पुड्डू चेरी में इसी साल मई में विधान सभा चुनाओं होने हैं लेकिन उससे पहले ही कॉंग्रेस को जटके पर जटके लग रहे हैं ए जौन को मिला कर अब तक कॉंग्रेस के चार विधायकों ने पार्टी का साथ छोड़ा है कुमार से पहले वरिष्ट विधायक मलाडी कृष्णा राव ने स्वास्त मंत्री पत से स्तीफा दे रिया था और सुम्वार को विधान सभा से भी स्तीफा दे दिया मंत्री ए नमसी वयम और कॉंग्रेस सदैसर ई थीपन जान भी विधायक पत्स स्तीपा दे चुके हैं इस उथल पुथल के बीच राहुल गांधी आज से पुद्डुचेरी में कॉंग्रेस के चुनाव अभियान की शुरुवात करेंगे राहुल गांधी सबसे पहले सोलाई नगर में मच्वारों को संबोधित करेंगे और फिर यहां के भारती दासन गर्मेंट महिला कॉलेज में चात्राओं के साथ समवाद कार्टर में शिर्कत करेंगे इसके बाद राहुल गांधी कॉंग्रेस की ओर से आयोजित एक जन सभा में शामिल होगी राहुल गांधी की सबसे बड़ी चुनावती पार्टी की अंदरूनी फूर को रोकना है नहीं तो दक्षिड का बचाई ये किला भी कॉंग्रेस के हाथ से फिसल जाएगा झाल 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 झाल